तो दोस्तों आज का इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे, अगर दोस्तों Sooryavanshi Movie जो रिलीजिंग डेट तय हो चुका है उस रिलीजिंग डेट पे आएगा या नहीं आएगा, इसके बारे में आज आप लोगों को बताएंगे। क्योंकि दोस्तों बॉलीवुड का गलियारों से बहुत सारे न्यूज निकल के आते हैं, जो ऐसा न्यूज भी सुनने को मिला मुझे, जो मुझे बहुत दुख हो रहा है ये न्यूज बताने के लिए। तो दोस्तों कौन सा न्यूज है Sooryavanshi Movie को लेकर, क्या आ रहे हैं अभी बॉलीवुड का गलियारों से, तो वही आपको बताएंगे। बताने से पहले अगर आप Gopal K Riview YouTube channel पर नए आए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस करके ऑल करके रखना, तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो रोजाना आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों तकरीबन एक साल का ऊपर हो चुका है Sooryavanshi Movie के लिए सब लोग बेसब्री से इंतजार करते हैं। आप भी करते हो, मैं भी करता हूं, क्योंकि मैं Akshay Kumar का बहुत बड़ा फैन हूं, इसलिए बहुत ज्यादा मैं, ठीक है। तो दोस्तों ये जो Sooryavanshi Movie है इसका रिलीजिंग डेट Rohit Shetty का बर्थडे का मौके पर तय किया गया था, जो 30 अप्रैल को ये मूवी सिनेमाघरों में दस्तक देगी। लेकिन दोस्तों अभी जो न्यूज निकल के आते हैं, तो ये न्यूज सुनने के बाद आपको क्या लगता है, जो ये मूवी 30 अप्रैल को आएगी थिएटर में या नहीं आएगी? क्योंकि दोस्तों अभी भी जो न्यूज निकल के आते हैं हर न्यूज चैनल में दिखाते हैं कोरोना बहुत ज्यादा हो रहा है। ये जो पेंडेमिक सिचुएशन था लेकिन अभी पूरा के पूरा गया नहीं है, तो इसीलिए अभी भी शंका मन में है जो ये मूवी 30 अप्रैल को थिएटर में आएगा क्या नहीं आएगा। वही दोस्तों आप लोगों को बताते हैं, क्योंकि कोरोना इतना ज्यादा हो रहा है, बहुत सारे थिएटर बंद हो चुका है, इसीलिए दोस्तों थोड़ा सा शक होता है ये मूवी 30 अप्रैल को आएगा क्या नहीं आएगा। लेकिन अभी तक तो एक महीना बाकी है, तो उसका अंदर कोरोना थोड़ा ठीक हो जाए, क्योंकि दोस्तों ये जो कोरोना के लिए जो वैक्सीन आ गया है वो 45 साल का ऊपर का जो लोग हैं उन लोग को दे रहा है। तो अभी ये एक महीने का अंदर 45 साल का नीचे का भी लोगों को या बच्चे से लेकर 45 तक सबको ये वैक्सीन दे देता है, तो कोई टेंशन की बात नहीं है, उसी दिन रिलीज होगा, उसी दिन सारे के सारे लोग जाएगी। क्योंकि दोस्तों क्यों ये शक हो रहा है, क्योंकि कोरोना के लिए लोग थिएटर में नहीं जाते हैं, ठीक है। जैसे कि पहले रूही आया था, रूही का भी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन अच्छा नहीं है। उसके बाद बिग बजट का जॉन अब्राहम और इमरान हाशमी का एक मूवी आया है पिछले हफ्ते ने, जो मुंबई सागा, उसका भी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बिल्कुल अच्छा नहीं है। उस मूवी का 10 करोड़ रुपया कमाने के लिए 4 दिन का ऊपर लग गया था। इसीलिए दोस्तों क्योंकि जो मुंबई सागा उतना बड़ा बजट का मूवी नहीं है, लेकिन Sooryavanshi Movie बहुत बड़ा बजट का मूवी है, तो ऐसा बजट रिकवर करने के लिए तो बहुत ज्यादा सिनेमा हॉल चाहिए और ऑडियंस भर भर के आएगा, हाउसफुल का बोर्ड दिखेगा, तभी ना ये मूवी कुछ कमाल कर पाएगा, कुछ ज्यादा कर पाएगा, बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बहुत होगा, ब्लॉकबस्टर होगा मूवी। लेकिन ऐसा चलेगा कोरोना के लिए लोग थिएटर में नहीं जाएगा तो ये मूवी तो फ्लॉप ही हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों बहुत सारे न्यूज़ निकल के आते हैं जो इतना बड़ा बजट का मूवी ऐसा पेंडेमिक सिचुएशन में, ऐसा कोरोना का अंदर ये मूवी रिलीज हो जाए तो क्या होगा, ये मूवी फ्लॉप कर जाएगा, लोग थिएटर में नहीं जाएगा। इसीलिए दोस्तों बहुत सारे न्यूज़ निकल के आते हैं ये मूवी शायद नहीं रिलीज हो 30 तारीख को, क्योंकि दोस्तों ये मूवी मुझे ऐसा ही लग रहा है ये मूवी 30 अप्रैल को ही होगी। जितना बड़ा कोरोना हो, इंडिया ऑल इंडिया में लॉकडाउन नहीं लगेगा तो कोई बात नहीं है, ये मूवी उसी दिन रिलीज होगी, क्योंकि इसका तो बहुत सारे पैसा कमा लिया है, क्योंकि नेटफ्लिक्स में बेच दिया है इस मूवी को। जो 30 अप्रैल को जब इस मूवी रिलीज करेगा उसका 28 दिन बाद नेटफ्लिक्स में आप लोग देख पाओगे, तो पैसा तो वहां से भी आ चुका है बहुत, लेकिन उसके बाद थिएटर में जितना चलेगा चलेगा। लेकिन दोस्तों सब लोग सोच रहा था ये मूवी 500 करोड़ कमाएगा, शायद वो रिकॉर्ड नहीं होगा और कुछ नहीं दोस्तों। इसीलिए थोड़ा सा दुख होता है, बैड न्यूज है ये जो वर्ल्ड में ये हो रहा है, कोरोना ज़्यादा हो रहा है, बहुत सारे इलाके में लॉकडाउन लग चुका है। दोस्तों आपका क्या राय है इस मूवी के बारे में, जो ये मूवी आएगा तो ठीक ठाक है, नहीं आएगा तो भी ठीक ठाक है, क्या राय है आप comment में बताइए। तो फिर मिलेंगे अगला वीडियो में, बाय।